हाय दोस्तों, मैं मनोज सर, भारतीय इतिहास Ghatna chakra पूर्वालोकन। तो देखिए दोस्तों, आज का जो टॉपिक है जैन धर्म है। तो देखिए, जैन धर्म के संस्थापक कौन है? आर्य सुधर्मा, महावीर स्वामी, पार्श्वनाथ, ऋषभदेव। कौन है? ऋषभदेव। अगला देखिए दोस्तों, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? पार्श्वनाथ, ऋषभदेव, महावीर, चेतक, त्रिशला। तो इसमें क्या है? ऋषभदेव है। अगला देखिए, जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्य किन से संबंधित हैं? तो देखिए वाराणसी से है। क्या है? वाराणसी से। अगला देखिए, आदिनाथ, वृषभ, मल्लिनाथ, जलकलश, पार्श्वनाथ का सर्प हो जाएगा, संभवनाथ अश्व हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित तीर्थकरों में विचार कीजिए कि उनकी सही कला कलानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। अभिनंदन, विमलनाथ, मुनिसुव्रतनाथ, पद्म प्रभु। तो इसमें क्या है? एक चार दो तीन, तीन एक दो चार और चार तीन एक दो, चार वन तीन दो। तो इसमें क्या सही है? ए सही है। अगला देखिए, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में, पाटलिपुत्र में, मगध में, वैशाली में। तो क्या हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था। अगला देखिए, कुंडलपुर, कुंडलपुर जन्म स्थान है सम्राट अशोक का, गौतम बुद्ध का, महावीर स्वामी का, चैतन्य महाप्रभु का। तो महावीर स्वामी का। अगला देखिए, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर का मोक्ष स्थान कहाँ पर स्थित है? मनेर में, राजगीर में, पावापुरी में, जालन फोर्ट में। उपयुक्त में से अरे सी सही है। अगला देखिए दोस्तों, महावीर जैन, महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई है? राजगिरी, सांची, पावापुरी, समस्तीपुर। तो ये क्या है? पावापुरी है दोस्तों। अगला देखिए, तीर्थकर शब्द संबंधित है बौद्ध, ईसाई, हिंदू, जैन। तो ये क्या है? जैन है। अगला देखिए, जैन तीर्थकरों के क्रम में अंतिम कौन था? पार्श्वनाथ, ऋषभदेव, महावीर और मणिश्रुवत। तो इसमें क्या है? महावीर। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक जैन तीर्थकर नहीं था? चंद्रप्रभु, नाथमुनि, नेमी, संभव। तो इसमें क्या है? नाथमुनि है। अगला देखिए, प्रभाकर प्र, प्रभास गिरी जिनका तीर्थ स्थल है वे हैं बौद्ध, जैन, शैव, वैष्णव। तो ये क्या है? जैन है। अगला देखिए, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? जिन, रत्न, कैवल्य, निर्वाण। तो ये क्या है? कैवल्य है। अगला देखिए, महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय प्राप्त हुआ है? स्वर्णसिका, पालसिनी, गंगा, रिजुपालिका। तो इसमें क्या है? रिजुपालिका है। अगला देखिए, त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारण, सम्यक चरित्र और सम्यक जिस धर्म की महिमा है वह क्या है? बौद्ध धर्म, ईसाई धर्म, जैन धर्म, इनमें से कोई नहीं। तो क्या है? जैन धर्म है। त्रिरत्न या तीन रत्न जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से, हिंदू धर्म से, जैन धर्म से, ईसाई धर्म से। तो क्या है? जैन धर्म से। अगला देखिए, कौन सा दर्शन त्रिरत्न को मानता है? बौद्ध दर्शन, न्याय दर्शन, योग दर्शन, जैन दर्शन, इनमें से कोई नहीं। अणुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादक किया था महायान बौद्ध संप्रदाय ने, हीनयान बौद्ध संप्रदाय ने, जैन धर्म ने, लोकायत शाखा ने। तो क्या है? जैन धर्म ने। अगला देखिए, स्यादवाद का सिद्धांत है लोकायत धर्म का, शैव धर्म का, जैन धर्म का, वैष्णव धर्म का, तो जैन धर्म का। अगला देखिए, स्यादवाद संबंधित है चार्वाक से, जैन से, बौद्ध से, शाक्य से, तो जैन से है। अगला देखिए, जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना और पालन पोषण सार्वभौमिक विधान से हुआ, सार्वभौमिक सत्य से हुआ है, सार्वभौमिक आस्था से हुआ है, सार्वभौमिक आत्मा से हुआ। तो ये क्या है? सार्वभौमिक विधान से हुआ है। अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रूर सिद्धांत एवं दर्शन है? बौद्ध मत, जैन मत, सिख मत, वैष्णव मत। तो इसमें क्या है? जैन मत है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म, इस्लाम धर्म। तो क्या है? जैन धर्म है। जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है कर्म, निष्ठा, अहिंसा, विराग। तो क्या है? अहिंसा है। अगला देखिए दोस्तों, यापनी। यापनी किसका एक संप्रदाय था? बौद्ध धर्म का, जैन धर्म का, शैव धर्म का, वैष्णव धर्म का। तो ये क्या है? जैन धर्म का। अगला देखिए, भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थान कवाशी संप्रदाय का संबंध किससे है? बौद्ध मत से, जैन मत से, वैष्णव मत से, शैव मत से। तो ये क्या है? जैन मत से। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? बारह अंग, बारह उपांग, चौदह पूर्व, चौदह चौदह उपपूर्व। तो ये क्या है? चौदह पूर्व है। अगला देखिए, प्रारंभिक जैन साहित्य निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखे गए हैं? अर्धमागधी, पाली, प्राकृतिक, संस्कृत की, संस्कृत। तो अर्धमागधी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? चंपा, पावा, सम्मेद शिखर, उज्जयंत। तो इसमें क्या है? सम्मेद शिखर है दोस्तों। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आरंभिक जैन साहित्य का भाग नहीं है? थेरी गाथा, आचारांग सूत्र, सूत्रकृतांग और बृहद कल्प सूत्र। तो इसमें क्या है? थेरी गाथा है। अगला देखिए, जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे स्थूलभद्र, भद्रबाहु, कालकाचार्य, देवीदी क्षमा श्रम। तो स्थूलभद्र है। अगला देखिए, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था जमाली, योगसूत, विपिन, प्रभास। तो ये क्या है? जमाली है। अगला देखिए, महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? जमाली, यशोदा, अड़ोज्या, त्रिशला। तो क्या है? जमाली है। किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ है? वैशाली में, वल्लभी में, पावा में, पाटलिपुत्र में। तो क्या है? पाटलिपुत्र में। जैन साहित्य में संबोधित निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सटीक विकल्प चुनिए। तो इसमें क्या है दोस्तों? देखिए डी सही है। अगला देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बौद्ध महावीर की माता लक्ष्मी के मुख चेटक की पुत्री थी, ये गलत है दोस्तों।
गौतम बुद्ध की माता कोली राजवंश की राजकुमारी थी। तेईसवें तीर्थंकर बनारस से थे। केवल एक, केवल दो, दो और तीन, एक दो तीन, तो केवल दो और तीन। अगला देखिए, प्राचीन जैन धर्म के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? स्थूल बाहु के नेतृत्व में दक्षिण भारत में जैन धर्म का प्रचार हुआ। पाटलिपुत्र में हुई परिषद के पश्चात जो जो जैन धर्म के लोग भद्रबाहु के नेतृत्व में रहे वे श्वेतांबर कहलाए। प्रथम शतक ईसा पूर्व में जैन धर्म को कलिंग के राजा खारवेल का समर्थन मिला। बौद्ध के विपरीत जैन धर्म की प्रारंभिक अवस्था में जैन धर्म के लोग चित्रों को पूजन करते थे, तो सी सही है दोस्तों। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जैन सिद्धांत का अनुरूप है? तो देखिए, कर्म को विनिष्ट करने का सुनिश्चित मार्ग तपश्चर्या है। प्रत्येक वस्तु में चाहे वह सूक्ष्म कण हो या आत्मा होती है, कर्म आत्मा का विनाशक है और अश्व इसका अंत करना है। तो इसमें देखिए केवल एक, केवल दो तीन, केवल एक दो, केवल एक दो तीन, तो इसमें क्या सही है? केवल एक दो तीन। अगला देखिए, समाधि मरण किस दर्शन से संबंधित है? बौद्ध दर्शन, जैन दर्शन और योग दर्शन, लोकायत दर्शन, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें क्या है? जैन दर्शन है। अगला देखिए, निम्नलिखित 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 कथनों पर विचार कीजिए। दक्षिण भारत के इक्ष्वाकु शासन बौद्ध मत के विरोधात्मक थे। पूर्वी भारत के पाल शासक बौद्ध मत के समर्थक थे। तो इसमें क्या है? केवल एक, केवल दो, दोनों एक दो, न तो एक न तो दो, तो इसमें क्या सही है? केवल दो सही है। अगला देखिए, आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे आनंद, राहुल भद्र, मक्खाली गोशाल, उपाली। तो इसमें क्या है? मक्खाली गोशाल है। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है, मनुष्य असमर्थ होता है? जैनियों ने, बौद्धों ने, आजीविकों ने, मीमांसकों ने। तो क्या है? आजीविकों ने। अगला देखिए, संप्रदाय जो नियति की अटलता सी अटलता में विश्वास करता है, जैन, आजीवक, चवार, बौद्ध। तो इसमें क्या है? आजीवक है। अगला देखिए दोस्तों, आचार्य है, सिद्धांत है, लकुलिश, पशुपत, नागार्जुन, शून्यवाद, भद्रबाहु, जैन, गोसाल, आजीवक। अगला देखिए, बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय के रूप में किया है? आजीविकों ने, थारुओं ने, जैनों ने, तंत्रिकाओं ने। क्या है? आजीविकों ने। अगला देखिए, उत्तर भारत में बौद्ध और जैनी दोनों की प्रसिद्ध तीर्थस्थली है सारनाथ, कौशाम्बी, कुशीनगर, देवीपाटन। तो क्या है? कौशाम्बी है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो श्रव श्रव बेलगोला स्थित गोमतेश्वर की प्रतिमा जैनियों के अंतिम तीर्थंकर को दर्शाती है, गलत है। भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ अरुणाचल प्रदेश में है। खजुराहो के मंदिर चंदेल राजाओं द्वारा बनाए गए हैं। होयसल होयसलेश्वर मंदिर शिव का समर्पित है। तो ये स, यही गलत है दोस्तों, ए। अगला देखिए, श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित करवाई थी? चामुंडा राय ने, कृष्ण प्रथम ने, कुमारपाल ने, तेजपाल ने। तो इसमें क्या है? चामुंडा राय ने। अगला देखिए, महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित और किसके लिए की जाती है? बाहुबली, बुद्ध, महावीर, नटराज। तो कौन है दोस्तों? बाहुबली। अगला देखिए दोस्तों, प्राचीन भारत के विश्वोत्पत्ति विषयक धारणाओं के अनुसार चार युगों के चक्र का क्रम इस प्रकार है। द्वापर कृत कृत त्रेता कली और कृत द्वापर तेत्र और कली और कृत त्रेता द्वापर और कली, त्रेता द्वापर कली कृत। तो इसमें क्या है? सी सही है, कृत त्रेता द्वापर कली। अगला देखिए दोस्तों, अगला है निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? आजीवक, मत, मतमयूर, मयमत और ईशान शिवगुरु देव पद्धति। तो इसमें क्या है? मतमयूर। अगला देखिए, अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा शिव तथा आधा पार्वती प्रतीक है। पुरुष और नारी का योग, देवता और देवी का योग, देव और उसकी शक्ति का योग, उपयुक्त किस, उपयुक्त किसी का नहीं। तो किसमें क्या है? सी। अगला देखिए, नयनार कौन थे? शैव, शाक्त, वैष्णव, सूर्यपासक। तो इसमें नयनार कौन थे? शैव। अगला देखिए दोस्तों, नयनार कौन थे? वैष्णव धर्म धर्मानुयायी, शैव धर्मानुयायी। अगला देखिए, शाक्त सूर्यपासक। तो इसमें देखिए क्या है? शैव धर्मानुयायी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अलवार संत नहीं था? पोईगई, तिरुज्ञान, पूडम और तिरुमंगई। तो इसमें क्या है? तिरुज्ञान है दोस्तों। अगला देखिए, भागवत संप्रदाय के किस विकास में किसका then अत्यधिक था? पार्थियन का, हिंदी यूनानी लोग, कुषाण, गुप्त। तो इसमें क्या है? गुप्त है। अगला देखिए, भागवत धर्म के प्रवर्तक थे जनक, कृष्ण, याज्ञवल्क्य, सूरदास। तो इसमें क्या है? कृष्ण है दोस्तों। निम्नलिखित में किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवी देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है? महाभारत, छांदोग्य उपनिषद, अष्टाध्यायी, भागवत पुराण। तो इसमें क्या है? छांदोग्य उपनिषद है दोस्तों। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की थी? भागवतों ने, वैदिक आर्यों ने, तमिलों ने और अभीरों ने। तो इसमें क्या है? भागवतों ने। अगला देखिए, निम्नलिखित में किस देवता को कला में हल लिए प्रदर्शित किया गया है? कृष्ण ने, बलराम ने, कार्तिकेय ने, मैत्र ने। तो इसमें क्या है? बलराम ने। अगला देखिए, भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या है सात, आठ, नौ, दस। तो इसमें कितना है? नौ। भागवत संप्रदाय में भक्तों की संख्या कितना है? नौ। हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है संकर्षण वासुदेव से, संकर्षण प्रद्युम्न से, संकर्षण प्रद्युम्न तथा वासुदेव से, केवल वासुदेव से। तो केवल वासुदेव से। अगला देखिए दोस्तों, भागवत धर्म से संबंधित प्राचीनतम अभिलेखी साक्ष्य है समुद्रगुप्त का इलाहाबाद अभिलेख, हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख, स्कंदगुप्त की भीतरी स्तंभ लेख, महरौली स्तंभ लेख। तो इसमें क्या सही है? बी। फिर देखिए, भागवत धर्म का ज्ञात सर्वप्रथम अभिलेखी साक्ष्य है समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति, गौतमी बलाश्री का नासिक अभिलेख, बेसनगर का गरुड़ स्तंभ, धनदेव का अयोध्या अभिलेख। तो सी सही है दोस्तों। अगला देखिए, बेसनगर अभिलेख में हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? तो देखिए पुष्प पुष्प कलावती, तक्षशिला, साकल, मथुरा। तो इसमें क्या है? तक्षशिला है दोस्तों। विष्णु के किस अवतार को सागर से पृथ्वी का उद्धारक करते हुए अंकित किया गया है? कच्छप, मत्स्य, वाराह, नृसिंह। तो ये क्या है? वाराह है। अगला देखिए, भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदायों में कौन सा विभेदक लक्षण है? ईश्वरीय सत्ता में आस्था, पुनर्जन्म के सिद्धांत में आस्था, वेदों की प्रामाणिकता में आस्था, स्वर्ग तथा नरक की सत्ता में विश्वास। तो वेदों के प्रामाणिकता में आस्था। निम्नलिखित में कौन मोक्ष के साधन के रूप में ज्ञान, कर्म तथा भक्ति को समान महत्व देता है? अद्वैत वेदांत, विशिष्ट द्वैतवाद वेदांत, भागवत गीता, मीमांसा। तो भागवत गीता देता है। अधोलिखित में कौन सा एक गीत का मुख्य शिक्षा है? कर्मयोग, ज्ञान योग, भक्ति योग, निष्काम कर्म योग, स्पर्श योग। तो इसमें क्या है? निष्कर, निष्काम कर्म योग। अगला देखिए, निम्नलिखित में कौन सा प्रस्थानत्रयी में सम्मिलित नहीं है? भागवत, भागवत गीता, ब्रह्मसूत्र, उपनिषद। तो इसमें क्या है? भागवत नहीं है दोस्तों। अगला देखिए, वह प्राचीन स्थल जहां साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथन का वाचन किया गया है, अहिक्षेत्र, हस्तिनापुर, कैम्पल्य, नैमिषारण्य। तो इसमें नैमिषारण्य है। अगला देखिए, रामायण के किस कांड में राम और हनुमान की पहली भेंट का वर्णन है? किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, बाल कांड, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किष्किंधा कांड। अगला देखिए, कालिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? वैष्णव से, शाक्त से, बौद्ध से, जैन से। तो क्या है दोस्तों? शाक्त से। पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में निकाली जाती है? भगवान राम के, भगवान विष्णु के, भगवान जगन्नाथ के, भगवान शिव के। तो भगवान जगन्नाथ की। नासिक में कुंभ मेला निम्न में किस एक नदी के तट पर लगता है? ताप्ती नदी, नर्मदा नदी, कोयना नदी, गोदावरी नदी। तो इसमें क्या है? गोदावरी नदी। अगला देखिए दोस्तों, अब देखिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है महाजनपद और आधुनिक स्थल, यहां से भी क्वेश्चन आते हैं। कुरु, कुरु का मतलब आधुनिक नाम क्या है? मेरठ, दिल्ली, थानेश्वर, राजधानी इंद्रप्रस्थ। पंचाल, पंचाल बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद, अक्षेत्र। सुरसेन मथुरा के आसपास का क्षेत्र मथुरा है। वत्स प्रयागराज तथा बांदा, कौशाम्बी, कौशल अवध का क्षेत्र, साकेत तथा श्रावस्ती, मल्ल देवरिया जिला, कुशीनगर और पावा, काशी वाराणसी और वाराणसी, अंग भागलपुर, मुंगेर, चंपा, मगध दक्षिणी बिहार, पटना, गिरिब्रज, वज्जी मुजफ्फरनगर, दरभंगा, मिथिला, वैशाली, चेंदी बुंदेलखंड और मत्स्य जयपुर, अस्मक गोदावरी, अवंती पश्चिमी, गंधार पेशावर, कंबोज दक्षिणी पश्चिमी। तो कुल कितने महाजनपद थे दोस्तों? सोलह महाजनपद थे। कितने महाजनपद थे? सोलह महाजनपद। अब देखिए दोस्तों, भारत के प्राचीनतम प्राप्त सिक्के हैं, तांबे के थे, सोने के थे, रांगा के थे, चांदी के थे। तो किसके थे? चांदी के थे। निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अंग चंपा, कोसल अहिक्षेत्र, वत्स कौशाम्बी, मत्स्य विराटनगर। तो देखिए इसमें कोसल अक्षेत्र ये गलत है दोस्तों। अगला देखिए, प्रद्योत अवंती है, उदयन वत्स है, प्रसेनजीत कौशल है, अजातशत्रु मगध है। चंड प्रद्योत किस प्राचीन गण-, गणराज्य के राजा थे? काशी के, अंग के, अवंती के, वज्जी के। तो अवंती के थे। अभिलेखी साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी, अंग में, बंग में, कलिंग में, मगध में। तो क्या है? कलिंग में है। अगला देखिए, उज्जैन का प्राचीन काल में नाम क्या था? तक्षशिला, इंद्रप्रस्थ, अवंतिका, इनमें से कोई नहीं। तो ये क्या है? अवंतिका है। अगला देखिए दोस्तों, पाटलिपुत्र की संस्थापक थी उदायन, अशोक, बिंबसार, महापद्मनंद। तो देखिए उदायन। अगला देखिए, पाटलिपुत्र के किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया था? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक महान, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, कनिष्क। तो ये क्या है? चंद्रगुप्त मौर्य है। अगला देखिए, मगध साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए इसमें पाटलिपुत्र पूरब में गंगा नदी के उत्तर में चंपा नदी से घिरा हुआ था। पाटलिपुत्र उत्तर में गंगा नदी से एक पश्चिमी सोन नदी से घिरा हुआ है। पाटलिपुत्र दक्षिण में विंध्यन पर्वत से पूरब में गंगा नदी से घिरा हुआ था। पाटलिपुत्र दक्षिण में विंध्यन पर्वत से पश्चिम में चंपा नदी से घिरा हुआ था। इसमें बी सही है दोस्तों। अगला देखिए, निम्नलिखित में किस राजा ने पाटलिपुत्र को बसाया था? शिशुनागवन, बिंबिसार, अजातशत्रु, उदायन। तो इसमें क्या है? उदायन है। किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र की राजधानी के रूप में चयन किया गया था? अजातशत्रु द्वारा, कालाशोक द्वारा, उदायन द्वारा, कनिष्क के द्वारा। तो क्या है? उदायन द्वारा। अगला देखिए, उदायन विश्ववास दत्ता की दंत कथा संबंधित है उज्जैन से, मथुरा से, महिष्मती से, कौशाम्बी से। तो उज्जैन से है दोस्तों। अगला देखिए, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस किस शताब्दी में हुआ था? ईस्वी चौथी शताब्दी, ईस्वी छठी शताब्दी, ईस्वी दूसरी शताब्दी, ईस्वी पहली शताब्दी। तो बी सही है दोस्तों। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी शताब्दी से प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? गांधार, कंबोज और फिर इसके बाद काशी, मगध। तो ये क्या है दोस्तों? मगध है। प्रारंभिक गणतंत्र में कौन सा नहीं था? छोड़िए इसको। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली के किसके द्वारा स्थापित किया गया था? मौर्य, नंद, गुप्त, लिच्छवी। तो क्या है? लिच्छवी है। ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व का प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ पर थी? वैशाली में थी, एथेंस में थी, स्पार्टा में थी, पाटलिपुत्र में थी। तो वैशाली में थी दोस्तों। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म उपयुक्त जोड़ी है? तो देखिए पार्श्वनाथ जनतंत्रिका, बिंदुसार शाक्य, स्कंदगुप्त मौर्य, चेटक लिच्छवी है। तो चेटक क्या है? लिच्छवी है। अगला देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपदों के विषय में निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में सूचना मिलती है? दीघ निकाय, त्रिपिटक, दीपवंश, अंगुत्तर निकाय। तो इसमें क्या है? अंगुत्तर निकाय है। सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है महाभारत में, अंगुत्तर निकाय में, छंदोग्य उपनिषद में, संयुक्त निकाय में। तो इसमें क्या है? अंगुत्तर निकाय में। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? अंगुत्तर निकाय, महाजिम्म निकाय, खुद्दम निकाय, दीर्घ निकाय। तो अंगुत्तर निकाय में है। अगला देखिए, महाजनपद युग में सोलह जनपदों के नाम बौद्ध साहित्य में प्रायः उल्लिखित है। निम्नलिखित में किन जनपदों के नाम पाणिनि की अष्टाध्यायी उल्लिखित है? मगध है, अस्मक है, कंबोज है, चेदी है, वत्स है। तो A B C D E और सी डी ई और ए सी डी ई। तो इसमें क्या है? ए बी सी ई। अगला देखिए, निम्न में किन ग्रंथों में प्राचीन भारत की सोलह महाजनपदों की सूची मिलती है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। अर्थशास्त्र, अंगुत्तर निकाय, दीर्घ निकाय, भगवती सूत्र। तो दो और चार, दो तीन चार, एक दो और एक दो तीन। तो इसमें कितना है दोस्तों?
दो चार। अगला देखिए, महाभारत के अनुसार उत्तरी पंचाल की राजधानी स्थित थी हस्तिनापुर में, इंद्रप्रस्थ में, अचिन्न में, मथुरा में। तो देखिए अचिन्न में। अगला देखिए दोस्तों, सोलह महाजनपदों के युगों में मथुरा इनमें किसकी राजधानी थी? वज्जी में, वत्स में, काशी में, सूरसेन में। तो ये दोस्तों सूरसेन में थी। चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? मगध की, वज्जी में, कौशल में, अंग में। तो ये क्या है? अंग है दोस्तों। अगला देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सुक्तिमती राजधानी थी पंचाल की, कुरु की, चेंदी की, अवंती की। तो ये क्या है? चेंदी की है। अगला देखिए, गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद था अवंती, वत्स, अशक, कंबोज। तो इसमें क्या है? अशक था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मत्स्य महाजनपद स्थित था पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान में, बुंदेलखंड में, रुहेलखंड में। तो इसमें क्या है दोस्तों? राजस्थान में है। अगला देखिए, मगध की राजधानी कौन सी थी? प्रतिष्ठान, वैशाली, गिरिव्रज, चंपा। तो इसमें क्या था? गिरिव्रज था। अगला देखिए, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? पाटलिपुत्र, वैशाली, राजगिरी, चंपा। तो ये देखिए राजगिरी थी। अगला देखिए, प्राचीन महाजनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? पाटलिपुत्र, वैशाली, चंपा, अंग, उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रही? गिरिव्रज, राजगिरी, पाटलिपुत्र, कौशाम्बी। तो ये क्या है? कौशाम्बी। अगला देखिए दोस्तों, प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? वृत्ताकार, अर्धचंद्राकार, त्रिभुजाकार, आयताकार। तो ये क्या है? अर्धचंद्राकार। मगध के किस किस प्रारंभिक शासक के राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं स्वयं इसकी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन, नागदशक। तो ये क्या है? अजातशत्रु। अगला देखिए, अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? मौर्य, हर्यक, नंद, गुप्त। ये क्या है? हर्यक वंश है। राजकुमार जो अपने पिता की मृत्यु के लिए उत्तरदायित्व तो था, अजातशत्रु था, चंडोप्रद्योत था, प्रसेनजीत था, उदयन थी। तो ये क्या है? अजातशत्रु था। अगला क्या है? किस मगध साम्राज्य में वज्जी गढ़संग में हराकर आत्मसात किया है? चंद्रगुप्त मौर्य ने, अशोक ने, महापद्मनंद ने, अजातशत्रु ने। तो ये क्या है? अजातशत्रु ने है। मालवा क्षेत्र पे मगध की सत्ता का विस्तार निम्न में किसकी शासनकाल में हुआ था? बिंबसार की, अजातशत्रु की, उदयभद्र की, शिशुनाग की। तो ये देखिए शिशुनाग के हैं। मगध में नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद्मनंद, घनानंद, नंदीवर्धन, महिनंदीवर्धन। तो ये देखिए महापद्मनंद था। मगध का कौन सा सम्राट आपरुसुरम के नाम से जाना जाता था? बिंदुसार, अजातशत्रु, कालाशोक, महापद्मनंद। तो महापद्मनंद है। अगला देखिए, नंदवंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया था? मौर्य, शुंग, गुप्त, कुषाण। तो ये क्या है? मौर्य था। अगला देखिए, राजनंद का उल्लेख करने वाला अभिलेखी प्रमाण है खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख, रुम्मिनदेई स्तंभ अभिलेख, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख, धनदेव का अयोध्या अभिलेख। तो इसमें क्या है? खारवेल का हाथी गुफा अभिलेख। अगला देखिए, निम्नलिखित मगध राज्यों की कालाक्रम का व्यवस्थित कीजिए। नंदवंश, शुंगवंश, मौर्यवंश, हर्यक वंश। हर्यक वंश, पाँच सौ चौवालीस से चार सौ बारह ईस्वी नंद वंश, तीन सौ चौवालीस से तीन सौ इक्कीस मौर्य वंश, तीन सौ इक्कीस से एक सौ चौरासी शुंग वंश, एक सौ चौरासी से पचहत्तर। गौतम बुद्ध के समय का प्रसिद्ध वैद्य जीवक जिसके दरबार में से संबंधित था, बिंबसार, चंड प्रद्योत, प्रसेनजीत, उदयन। तो इसमें क्या है? बिंबसार है। अगला देखिए, निम्नलिखित कथन में ए बी को पढ़िए, नीचे दिए गए कूट में से सही का उत्तर चुनिए। तो इसमें देखिए क्या है, विश्व के सभी भागों में ईस्वी पूर्वी छठी शताब्दी एक महान धार्मिक उथल पुथल का काल था। वैदिक धर्म बहुत ही जटिल हो चुका था। तो दोनों ए बी गलत है, ए और बी सही है, ए सही है, बी गलत है, ए गलत है, बी सही है। तो इसमें क्या है? बी। अगला देखिए दोस्तों, कालपी नगर किस नदी के तट पर स्थित है? गंगा, यमुना, नर्मदा, कृष्णा। तो ये क्या है? यमुना है। अगला देखिए, कुरु, कुरु देखिए इंद्रप्रस्थ है, पंचाल क्या है? अक्षेत्र है, कौशल क्या है? साकेत है, वत्स क्या है? कौशाम्बी है। अगला देखिए मत्स्य, मत्स्य क्या है? विराटनगर है, कुरु क्या है? इंद्रप्रस्थ है, सुरसेन क्या है? मथुरा है, अस्मक क्या है? पोतन है, कंबोज क्या है? राजपुर हाटक, अस्मक क्या है? पोतन पोटिल, सुरसेन क्या है? मथुरा, कौशल क्या है? साकेत और श्रावस्ती। निम्नलिखित में कौन सा एक कथन प्राचीन भारत की श्रेणी व्यवस्था के बारे में असत्य है? ए क्या है? ए, ए श्रेणी व्यापारियों के कारीगरों का संगठन थी, उत्पादित वस्तुओं का गुणवत्ता और कीमत संबंधी श्रेणी का निर्धारित की जाती थी और श्रेणी अपने सदस्यों की आचरण की भी नियंत्रण रखा करती थी। तो इसमें डी सही है। अगला देखिए यूनानी आक्रमण। सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत में निम्नलिखित राजवंशों में किस एक का शासन था? नंद का, मौर्य का, शुंग का, कण्व का। तो ये नंद का था। अगला देखिए निम्नलिखित में मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान की समकालीन था? महापद्मनंद था, घनानंद था, सुकल्प था, चंद्रगुप्त मौर्य था। तो घनानंद था। अगला देखिए दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य पराजित हुआ। तो इसमें देखिए सी है, ए सही है, आर गलत है। युद्ध भूमि में बड़ी संख्या में सैनिकों के मारे जाने अथवा आहत हो जाने के बाद किसी भारतीय गढ़ अथवा राज्य की स्त्रियों ने सिकंदर के विरुद्ध शास्त्र धारण किया था। अभिसार, ग्लाउसाई, कठ, मशक। तो ये क्या है? मशक है। अगला देखिए, भारत में सिकंदर की सफलता निम्न कारणों से थी। उस समय भारत में कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, उसकी फौज बेहतर थी, उसे देशद्रोही शासकों से सहायता मिली थी, वह एक अच्छा प्रशासक था। तो देखिए एक दो, एक दो तीन, दो तीन चार, उपयुक्त सभी, तो एक दो तीन। अगला देखिए, उस वीर भारतीय राज्य का नाम बताइए जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था। आम्भी, पुरु, चंद्रगुप्त मौर्य, महापद्मनंद। तो ये क्या है? पुरु है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सिकंदर के साथ भारत में नहीं आया था? नियार्कस और अनिस्क्रिटस, डाइमेकस, अरिस्टोब्यूलस। तो इसमें सी है, डाइमेकस है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद।